जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का मेरी नई वीडियो में। आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली क्योंकि दोस्तों BPSC agriculture का जो आंसर की है ये रिलीज़ हो चुकी है और अब यहाँ पर जो स्टूडेंट है या फिर जिन्होंने यहाँ पर जो एग्ज़ाम दिया है वो यहाँ जानना चाहते हैं कि आखिर यहाँ पर कितनी कट ऑफ रहने वाली है और कितने नंबर ऑफ अटैम्प्ट्स क्वेश्चन यहाँ पर हुए हैं, पेपर का लेवल कैसा था, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो दोस्तों BPSC agriculture में यहाँ पर BAO और SDAO के यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट जो एग्ज़ाम हुए हैं, जैसे कि मतलब सब्जेक्ट के जो एग्ज़ाम हुए हैं, जैसे GS paper और एग्रोनॉमी के यहाँ पर जो दो पेपर हुए हैं उसके बारे में कितने नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स यहाँ पर हुए हैं, इसके बारे में जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले यदि आप इस वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर सबसे पहले नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स देख लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर टोटल नंबर कितने होने वाले हैं सब्जेक्ट वाइज सारी जानकारी आपको देने वाला हूं। तो दोस्तों यहाँ पर GS paper की यदि बात करें, BAO SDAO के GS paper की यहाँ पर कितनी कट ऑफ मार्क्स होने वाले हैं 100 नंबर में से। तो दोस्तों BAO SDAO की यहाँ पर UR category के लिए 70 से लेकर 75 यहाँ पर अटेम्प्ट्स देखने को मिले हैं। SC category की बात करें तो दोस्तों 60 से लेकर 65 तक अटेम्प्ट्स देखने को मिले हैं, यानी इतने नंबर ऑफ क्वेश्चन करे हैं। उसके बाद यहाँ पर ST category की बात करें दोस्तों 55 से लेकर 60 नंबर तक स्टूडेंट ने अटेम्प्ट्स किए हैं। उसके बाद EBSC की बात करें तो EBSC category के लिए 65 से लेकर 70 तक यहाँ पर अटेम्प्ट्स हुए हैं। BC category के लिए 65 से लेकर 70 तक अटेम्प्ट्स देखने को मिले हैं और EWS category के लिए 65 से लेकर 70 तक अटेम्प्ट्स देखने को मिले हैं। अब बात करें एग्रोनॉमी की, तो दोस्तों एग्रोनॉमी में BAO और SDAO की पेपर 1 की सबसे पहले बात कर लेते हैं। दोस्तों पेपर 1 यहाँ पर थोड़ा सा हार्ड था पेपर 2 के मुकाबले, तो पेपर 1 के अंदर अटेम्प्ट थोड़े से कम रहे हैं। तो UR category के लिए 75 से लेकर 80 तक अटेम्प्ट देखने को मिले हैं। SC category के लिए 55 से लेकर 60 तक यहाँ पर अटेम्प्ट देखने को मिले हैं, यानी नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्ट देखने को मिले हैं। ST category के लिए 50 से लेकर 55 तक, EBC category के लिए 60 से लेकर 65 तक अटेम्प्ट देखने को मिली हैं। BC category के लिए 60 से लेकर 65 तक और EWS category के लिए 65 से लेकर 70 तक अटेम्प्ट देखने को मिले हैं। वैसे दोस्तों यहाँ पर एग्रोनॉमी के पेपर 2 की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर अटेम्प्ट थोड़े ज़्यादा देखने को मिलेंगे क्योंकि पेपर थोड़ा सा ईजी यहाँ पर आया था। UR category के लिए 75 से लेकर 85 तक अटेम्प्ट देखने को मिले हैं। SC category के लिए 55 से लेकर 60 तक अटेम्प्ट देखने को मिले हैं। ST category के लिए 50 से लेकर 55 तक, EBC category की बात करें तो 65 से लेकर 70 तक अटेम्प्ट देखने को मिले हैं और BC category के लिए 65 से लेकर 70 तक और EWS category की बात करें तो 70 से लेकर 75 तक अटेम्प्ट देखने को मिले हैं।
अब बात कर लेते हैं कि आखिर यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हुए हैं, यानी टोटल नंबर ऑफ मार्क्स कितने यहाँ पर देखने को मिलेंगे सब्जेक्ट के टोटल मिला के। हिंदी की यहाँ पर अपन नंबर नहीं जोड़ेंगे क्योंकि वो क्वालिफाइंग नेचर का था, कम से कम 60 नंबर आपके होने चाहिए हिंदी के अंदर, तो आप उसके अंदर क्वालिफाई हो जाएंगे। बाकी यहाँ पर जीके और जनरल सॉरी एग्रीकल्चर की यदि बात करें तो दोनों का टोटल यहाँ पर करेंगे पेपर 1 और पेपर 2 के लिए। यूआर कैटेगरी के लिए 370 से लेकर 405 तक यहाँ पर देखने को मिले हैं। इसके बाद एससी कैटेगरी की बात करें तो 280 से लेकर 295 तक यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ <coughs> जो क्वेश्चन है वो देखने को मिले हैं। एसटी कैटेगरी की बात करें तो 260 से लेकर 280 तक यहाँ पर मार्क्स देखने को मिलेंगे। ईबीसी के लिए 320 से लेकर 340 तक यहाँ पर नंबर ऑफ जो क्वेश्चन है देखने को मिलेंगे। बीसी कैटेगरी की बात करें तो इनके लिए भी 320 से लेकर 340 तक और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 340 से लेकर 360 तक यहाँ पर नंबर ऑफ टोटल नंबर यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ से आप पूरा अनुमान लगा सकते हैं कि आखिर कितनी यहाँ पर कट ऑफ देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों यदि आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना। मैं आगे भी ऐसे ही जानकारी लेके आता रहता हूँ।